Hi friends, question number 39 देखते हैं। A man in a boat rowing away from a lighthouse 100 meter high takes 2 minutes to change the angle of elevation of the top of the lighthouse from 60 degree to 30 degree. Find the speed of the boat in meters per minute. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, क्वेश्चन का रहा है कि यहाँ पे एक लाइट हाउस, देखिए लाइट हाउस होता है समुद्र के किनारे लगा होता है, जो उससे लाइट निकलती है, जो शिप को रन करने में इजी होता है, वहां पे जो आता है उसके लिए हेल्प करता है। यहाँ पे लगा हुआ क्या है, लाइट हाउस, और इस लाउड लाइट हाउस का जो हाइट है 100 मीटर है। ठीक है, 100 मीटर इसकी हाइट है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, तो यहाँ, यहाँ पे मेंशन भी कर दे रहा हूँ लाइट हाउस। ठीक है, और इस लाइट हाउस से कुछ डिस्टेंस पे एक सीप है, मान लेते हैं यहाँ पे एक सीप है, और ये सीप में जो बंदा बैठा हुआ है, जब इस लाइट को देखता है, इस टॉप को देखता है, यहाँ से लाइट आ रहा है, तो यहाँ पे जो अब एंगल ऑफ एलिवेशन जो है फॉर्म हो रहा है कितना, 60 डिग्री। लेकिन ये यहाँ पे शिप रुका नहीं, ये चल ही रहा है। जब इस टाइम पे देखा तो 60 डिग्री, लेकिन जब 2 मिनट बाद देखा, अब 2 मिनट के बाद कहीं यहाँ पे आ गया होगा, अब जब अब देख रहा है तो यहाँ पे जो एंगल ऑफ एलिवेशन जो बन रहा है वह 30 डिग्री बन रहा है। तो कह रहा है क्वेश्चन, तो बताइए शिप का स्पीड क्या होगा। समझिए क्वेश्चन, तो क्या था, एक लाइट हाउस था, लाइट हाउस से कुछ डिस्टेंस पे एक सीप था। जब यहाँ पे सीप पहुंचा तो देख रहा है लाइट हाउस के टॉप को, तो एंगल ऑफ एलिवेशन जो है 60 डिग्री फॉर्म कर रहा है, लेकिन अभी भी सीप जो है वह रुका नहीं, चल ही रहा है। जब दो मिनट, दो मिनट ट्रैवल कर लिया, 2 मिनट ट्रैवल किया, उसके बाद वह इस पॉइंट पे पहुंचता है और ये फिर इस पॉइंट पे देखता है इस टॉप को, तो अब उसका एंगल ऑफ एलिवेशन जो होता है 60 से 30 डिग्री बन जाता है। तो कह रहा है उसकी वास्तव में स्पीड क्या थी कि उसकी जो होता है एंगल ऑफ एलिवेशन 60 से 30 डिग्री चेंज हो गया विद इन 2 मिनट्स में। तो बताना है, वही स्पीड बताना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए, तो सबसे पहले देखिए, अगर हमें ये टाइम दिया हुआ है, ठीक है, अगर ये हम डिस्टेंस ये फाइंड आउट कर लेते हैं तो क्या हमारा स्पीड निकल जाए, क्योंकि हम जानते हैं स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो डिस्टेंस बाई टाइम आ जाएगा। तो इसको चलते हैं सॉल्व करने, तो ए बी सी डी, ठीक है, तो हम चलते हैं in triangle, in triangle A B C, तो ए बी सी में जो होता है यहाँ पे कितना है, 90 डिग्री है, ठीक है, तो tan thirty, tan thirty is equal to P by B, that means perpendicular by base. P क्या है, बी सी है, और हाइट बेस क्या है हमारा, ए सी है। देखो यहाँ पे हमारा क्या है, परपेंडिकुलर क्या है, बी सी है, और बेस क्या है, ए सी है, क्योंकि हम बड़े वाले ट्रायंगल में हैं, ठीक है। तो टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है, वन बाई रूट थ्री, तो बी सी इक्वल टू कितना हो गया, तो बी सी आपका दिया है यहाँ पे B C equal to hundred metre, ठीक है। ये बी सी दिया कितना, हंड्रेड मीटर दिया है, तो हंड्रेड बाई ए सी कितना दिया है, ए सी नहीं दिया, ए सी तो फाइंड आउट करना है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो A C equal to hundred root three आ गया, ठीक है। यह हमारा ए सी निकल गया। अब हम फाइंड आउट कर लेते हैं, ये देखिए ए डी को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, हम सबसे पहले ए सी निकालेंगे और ए सी में से जब डी सी को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या केवल मेरा ए डी ही बचेगा, उसी को तो फाइंड आउट करना हम हमें अभी। तो चलिए तब चलते हैं इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल, अब देखिए अब छोटे वाले ट्रायंगल में बी सी डी में, ठीक है, तो B C, B C D में tan sixty equal to P by B, तो यहाँ पे पी क्या है, बेस वही बी सी परपेंडिकुलर है और बेस क्या है, सी डी है, ठीक है। तो सी डी हमारा बेस हो गया। टेन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, रूट थ्री, बेस क्या है, बेस बी सी जो है, बेस नहीं बेस बी सी है, तो बी सी क्या हमारा अभी भी हंड्रेड है, तो हंड्रेड हो गया। सी डी क्या, सी डी को फाइंड आउट करना है, सी डी तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो C D equal to hundred by root three, ठीक है। तो इसको रेशनलाइज कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, hundred by root three into root three by root three, तो कितना होगा hundred root three by three, इतना हो गया हमारा सी डी आ गया। अब हमें क्या निकालना है, ए डी, तो ए डी के लिए क्या करेंगे, तो ए डी के लिए हम ए बी में से, ए बी में से सी डी को, ए सी है, ए सी में से सी डी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। देखिए ए डी ए सी हो गया, ए सी में से सी डी को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारा केवल ए डी बच जाएगा, ठीक है। तो ए सी कितना है, ए सी आपका हंड्रेड, हंड्रेड रूट थ्री है और सी डी कितना है, सी डी आपका hundred root three by three. अब इसका एलसीएम लेते हैं, ठीक है, तो कितना होगा, तो आपका थ्री, तो आपका यहाँ पे कितना होगा three hundred root three minus यहाँ hundred root three equal to three hundred root three में से हंड्रेड गया two hundred root three by three, ठीक है। तो टू हंड्रेड, इसको two hundred by root three, इसको इतना रहने दे, ठीक है, आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है। Two hundred, two hundred root three by three, ये क्या हो गया हमारा मीटर आ गया, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है हमें फाइंड आउट करना है स्पीड। तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? तो स्पीड का फॉर्मूला होता है distance covered, distance covered by time taken, time taken. तो डिस्टेंस कवर्ड कितना हुआ है? तो डिस्टेंस कवर्ड जो हुआ है आपका two hundred, two hundred root three by three आ गया, ठीक है। अब टाइम टेकन, टाइम कितना लगा है? दो मिनट लगा है। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम हमारा हो गया। अब इसे सॉल्व करते हैं, टू से कैंसिल करेंगे तो हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड इंटू रूट थ्री का वैल्यू कितना होता है? One point seven three two by three. देखिए अब इस डेसिमल को हटाएंगे तो यहाँ पे वन डेसिमल बाद कितने डिजिट? थ्री, तो थ्री जीरो पुट कर दिया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, कितना होगा? One seven three two by three into ten, ठीक है। तो one seven, one seven three two को हम डिवाइड करेंगे थ्री से, कितना आ जाएगा? तो देखिए तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा, सॉल्व कर रहे हैं तो तीन पच्चे पंद्रह, तो आपका आ जाएगा, ये आ जाएगा five seven seven point three three by ten आ गया। तो देखिए अब टेन से डिवाइड करें, इसका मतलब डेसिमल पॉइंट हमारा पीछे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, तो fifty seven point seven three three मी-, मीटर मिनट, मीटर पर मिनट होगा। यह हमारा क्या होगा? स्पीड हो गया, ठीक है। स्पीड ऑफ क्या चीज था? स्पीड था स्पीड ऑफ द बोट, यहां लिख देंगे स्पीड ऑफ द बोट, ठीक है। तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.